Chandigarh को मॉडर्न ही नहीं सिटी ब्यूटीफुल भी कहा गया है। यहाँ पर हर जगह प्लानिंग के साथ बनाई गई है, फिर चाहे वो सड़कें हों, ऑफिस हो या लोगों के रहने के लिए घर हो, हर कुछ बहुत ही सलीके से बनाया गया है। क्योंकि आज Chandigarh की निर्माण दिवस है और इस दिवस को मनाते हुए हम जानते हैं Chandigarh की कुछ खास बातों को। लेकिन क्या आपको पता है कि ये शहर बनकर कैसे तैयार हुआ था? आज़ादी के तुरंत बाद इसकी नींव क्यों रखी गई थी? तो चलिए जानते हैं इसके बारे में पूरी कहानी। Chandigarh शहर भारत का एक संघ राज्य क्षेत्र है जो दो भारतीय राज्यों पंजाब और हरियाणा की राजधानी भी है। इसके नाम का अर्थ है चंडी का किला। Chandigarh नाम चंडी और गढ़ से मिलकर बना है। चंडी का तात्पर्य है हिंदू देवी चंडी से और गढ़ का अर्थ होता है किला। यह नाम चंडी मंदिर से लिया गया है जो पंचकुला शहर के पास हिंदू देवी चंडी को समर्पित एक प्राचीन मंदिर है। सन 1960 में Chandigarh बनकर तैयार हो गया था और इस साल इसे पंजाब की राजधानी भी घोषित कर दिया गया था। वहीं 1966 में हरियाणा पंजाब से अलग हो गया था। हरियाणा व पंजाब दोनों ही राज्यों ने Chandigarh को राजधानी बनाने की बात कही और तब से लेके अब तक Chandigarh शहर दोनों राज्यों की राजधानी है। लेकिन Chandigarh को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया है। यह शहर स्मार्ट सिटी बन गया है। आपको बता दें कि Chandigarh की आबादी करीब 12 लाख से ऊपर है। इस शहर में देश के अलग अलग हिस्सों से आकर लोग बसे हुए हैं, इसलिए यहाँ संस्कृति और परंपरा में एक अलग मिश्रण देखने को मिलता है। वहीं इस शहर का क्षेत्रफल 14 वर्ग किलोमीटर है। सिटी ब्यूटीफुल अपने डेवलपमेंट और एजुकेशन में भी काफ़ी प्रसिद्ध है। आज के समय में इस छोटे से शहर में 200 से ज़्यादा स्कूल है और 190 एजुकेशन इंस्टीट्यूट मौजूद हैं, जहां पर भारत के कोने कोने में बच्चे पढ़ाई करने आते हैं। लेकिन Chandigarh शहर के लोग एजुकेशन में बहुत ध्यान देते हैं, तभी इस शहर का लिटरेसी रेट लगभग 19% के आसपास है। सिर्फ इतना ही नहीं, Chandigarh शहर को पहली प्लांट सिटी होने का दर्जा मिला है। Chandigarh शहर सबसे हरे भरे शहर के रूप में सम्मानित है और सिटी ब्यूटीफुल में पेड़ पौधों की बहुत सी प्रजातियां पाई जाती हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। नई अपडेट जानने के लिए जुड़े रहे Arth Parkash के साथ।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।